दोस्तो इस वीडियो में मैं कोटक महेंदरा बैंक के क्रेडिट काड का लिमिट बढ़ाने वाला हूँ क्योंकि मुझे ओफर मिल चुका है प्री अप्रूवड और मुझे बार बार इमेल वाटसेप और ये ओफर्स ओप्सन में दिखा रहा है ठीक है मुझे बहुत सारा इमेल आया हुआ है कि आप अपना क्रेडिट लिमिट बढ़ा लिजिए और ओफर्स में भी मैं आपको दिखाता हूँ देख सकते हैं अभी मैं कोटक महेंदरा बैंक का मॉबाइल बैंकिंग एप्लिकेशन मैंने खोल लिया है यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा ओप्संस है और यहाँ पर आपको एक ओप्संस दिखाए देगा स्क्रॉल करने पर लोन्स का यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ offer जो कि 46,000 रुपया ये करने वाला है अभी मेरा जो limit है वो 37,000 रुपया ही है और एक बार मैं इसके उपर click करके आपको दिखा देता हूँ और avail करने के लिए यहाँ पर avail now के उपर click करना होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं ये बता रहा है कि आपको जो credit card का limit है वो बढ़ा दिया जाएगा और मैं आपको बता दूँ मेरे पास दो credit card है एक है कोटक UPI रुपे credit card है और दूसरा एक और card है मेरे पास यहाँ पर वो उस पर अभी offer नहीं है इसी पर offer है तो आपको यहाँ पर terms and condition अगर पढ़ना है तो terms and condition जो लिखा हुआ है blue color में इसके उपर click करके पढ़ सकते हैं और मैं आपको बता दू कि कोटक महेंद्रा बैंक कभी भी free में limit नहीं बढ़ाता है वो आपसे कुछ charge करेगा जैसे कि यहाँ पर नीचे बता रहा है कि 100 रुपेया प्लस GST यानि कि 180 रुपेया आपका piece लगेगा अगले billing cycle में वो भी आपसे जोड़ लेगा और आपको उसे भरना पड़ेगा और भी मेरे पास दूसरे बैंकों का credit card है और वो पैसा नहीं लेते हैं लेकिन Kotak Mahindra Bank के अपना limit बढ़ाएगा तो उसका पैसा लेगा 100 रुपेया प्लस GST यहाँ पर लिखा हुआ भी है आप इसे agree करते हैं तो बढ़ा सकते हैं नहीं तो यह offer खतम होने वाला है आपको कंफर्म करना होगा तो चलिए मैं कंफर्म के उपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर यह लास्ट स्क्रीन है एक बार आपको कंफर्म करने के लिए सब कुछ दिखा रहा है credit card number इतना है और existing limit मेरा 30,000 रुपया है नया limit बढ़ा करके 46,000 रुपया करेगा तो कंफर्म के उपर क्लिक कर देता हूँ निचे option है और यह देख सकते हैं limit increased हो गया है मतलब limit यह बढ़ा दिया your credit limit has been successfully increased to 46,000 रुपय और यहाँ पर SMS आ गया अब मैं home page के उपर क्लिक कर देता हूँ अब मैं अपना कोटक महंदरा बैंग का credit card का option खोल लेता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं जाता हूँ card of view के उपर क्लिक कर देता हूँ MP डालता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं पहले मेरा वीजा वाला गार दिखा रहा है इसका limit मैंने नहीं बढ़ाया है इसका total limit 37,000 रुपया ही है क्योंकि 31,133 रुपया मैंने मेरा outstanding है जो की एक EMI चल रहा है और यहाँ पर 5,800 रुपया मेरा limit बचा हुआ है total यहाँ पर देख सकते हैं credit limit 37,000 रुपया ही है और यहाँ पर एक बगल वाला देख सकते हैं मैंने रुपय का एक credit card activate किया था उसके base पर पहले वाले card के base पर तो इसका जो limit है देख सकते हैं 46,000 रुपया हो चुका है इसमें भी मैंने 6,000 रुपय का outstanding किया हुआ है खर्च किया हुआ है ठीक है तो इसका limit मेरा बढ़ चुका है पहले यह भी 37,000 रुपया ही था